Hello, hi, welcome everybody, welcome to StudyIQ IAS। मेरा नाम है वसु कटारा, आप सबका स्वागत करता हूं StudyIQ IAS के इस यूट्यूब चैनल पर, जहां पे हम आज दो क्वेश्चंस डिस्कस करने जा रहे हैं। Social Issues के टॉपिक से ये दोनों क्वेश्चंस लेकर हम डिस्कस कर रहे हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे है, क्लियरली आई थिंक आप सबको विजिबल होगा, देख पा रहे होंगे आप लोग क्लियर तरीके से। क्वेश्चन बहुत सिंपल है। Despite consistent experience of high growth, India still goes with the lowest indicators of human development. Examine the issues that make balanced and inclusive development elusive. Hindi में बोलूं तो उच्च समृद्धि के लगातार अनुभव के बावजूद भारत के मानव विकास के निम्नतम संकेतक चल रहे हैं। मतलब संकेतकों में भारत निम्न स्तर पर, बहुत कम स्तर पर है। उन मुद्दों का परीक्षण कीजिए जो संतुलित और समावेशी विकास को पकड़ में आने नहीं दे रहे हैं। क्या कारण है कि हम इतना ज्यादा इकोनॉमिक ग्रोथ अचीव कर रहे हैं? दुनिया के दूसरे सबसे अमीर आदमी इंडिया के हैं, अडानी साहब, भारतीय व्यक्ति हैं, और फिर भी देश के अंदर इतनी ज्यादा गरीबी आज भी हमें देखने मिल रही है। आखिरकार कारण क्या है इस चीज का? इसका अब आंसर हम लिखेंगे। 10 मार्क्स का ये क्वेश्चन है, 150 वर्ड्स में इसका आंसर लिखना है। Let us start writing the answer. तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है ये, तीन हिस्सों में बांट के पढ़ेंगे इस क्वेश्चन को। जैसे हम किसी भी क्वेश्चन को देखते हैं तीन हिस्सों में बांट के। पहला होता है इंट्रोडक्शन, परिचय। सेकंड होता है मेन बॉडी, मुख्य भाग जो सवाल का है, और अल्टीमेटली कंक्लूजन, हम एक निष्कर्ष लिखते हैं जिससे एक अच्छा अंत कर सके एक सवाल का। अच्छा जी, तो इसको भी तीन हिस्सों में ऐसे बांट के देखेंगे। सबसे पहले तो जो कॉन्टेक्स्ट है उसके बारे में लिखें कि अगर ऐसा हो रहा है कि अमीरी तो बढ़ रही है कुछ लोगों की, कुछ लोग ही अमीर होते जा रहे हैं, बाकी लोग आज भी गरीबी के रेखा के नीचे, ज़्यादातर आबादी हमारी ऐसी है जो मिडिल क्लास या लोअर मिडिल क्लास में जी रही है, जो साल का, अ, 12 लाख 15 लाख रुपए से ज़्यादा कमाते हैं, उनकी संख्या बहुत कम है। If you are earning more than that, you are within the top richest people of the country. तो ऐसा क्या कारण है, इसको समझते हैं। तो क्वेश्चन सिंपल था, ज़्यादा इसमें कोई रॉकेट साइंस तो है नहीं। तो हमें इसमें बेसिकली इंट्रोड्यूस करना है कि क्या ऐसा हो रहा है कि हाई ग्रोथ के बावजूद हमारे देश में मानव विकास नहीं हो पा रहा। हेल्थ एजुकेशन के क्षेत्र में आज भी कहीं ना कहीं पिछड़ जा रहे हैं हम, उसका रीज़न समझना है। दूसरी चीज़ हमें यह भी देखना है कि कैसे इंडियन इकोनॉमी, दुनिया की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्थाओं में से जो एक अर्थव्यवस्था है इंडियन इकोनॉमी है, आज वो क्यों इतना पीछे रह जा रही है? चलो आंसर लिखते हैं। एंड प्लीज इस सेशन को अपने साथियों के साथ शेयर करें। आप मेरे साथ कनेक्ट भी हो सकते हैं Vasu dot Katara at the rate study I Q dot com और मेरे टेलीग्राम ग्रुप वसु कटारा study iq से जुड़ सकते हैं। और डेली बेसिस पर दोपहर एक बजे मैं आंसर राइटिंग प्रैक्टिस कराता हूं, जिसके बिना सिविल सर्विस एग्जाम क्लियर नहीं हो सकता। आंसर राइटिंग प्रैक्टिस नहीं करोगे तो। तो आओ अपने ओपिनियंस फॉर्म करो, मॉडल आंसर देखो क्लास में और फिर लिखने की प्रैक्टिस भी करो। चलो आंसर लिखते हैं। India's current situation shows a stark divergence. Bharat की आर्थिक स्थिति दो चीजों को दर्शाती है जो एक दूसरे से भिन्न है, एक दूसरे से अलग है। वी आर अमंगस्ट द, हम दुनिया के उन देशों में से एक हैं, we are amongst the largest economies of the world, दुनिया की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्थाओं में से एक है, दुनिया की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्थाओं में से एक है। We are among the largest economies of the world, but we fare poorly, हम बहुत नीचे स्थान पे आते हैं in the human development indicators, in the human development indicators, मानव विकास के हम सूचकांकों में बहुत नीचे आते हैं। अभी H D I human development index में इंडिया की लेटेस्ट रैंक कितनी थी, जरा कमेंट बॉक्स में बताइए। So we fare poorly in the human development indicators. हम मानव विकास सूचकांक के अलग-अलग पहलू में ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स की रिपोर्ट में जो यूनाइटेड नेशंस के द्वारा तैयार की जाती है, इंडिया की बहुत पुअर रैंक है। कितनी है? 130 है, 31, 32, कितनी है? कमेंट बॉक्स में बताओ जरा। जबकि हम रैपिडली इकोनॉमिकली ग्रो कर रहे हैं। इनफैक्ट वर्ल्ड की उन कंट्रीज में से इकलौती कंट्री है जो डेवलप्ड कंट्रीज की श्रेणी में आती है। उन कंट्रीज के मुकाबले इंडिया इकलौती ऐसी कंट्री है जो 5, 6, 7, 8% की ग्रोथ हासिल कर रही है, मोर देन 5% की ग्रोथ देख रही है। चाइना की ग्रोथ स्टोरी भी आके आज थम गई है। यूएसए, कनाडा, ब्रिटेन, स्कैंडिनेवियन कंट्रीज भी उतना तेजी से तरक्की नहीं कर पा रही है। तो हम एक मिसाल है दुनिया भर के लिए, पर यह मिसाल कुछ क्षेत्र में ही मिसाल है, बाकी जगहों पे ह्यूमन डेवलपमेंट पैरामीटर्स में अभी हंगर इंडेक्स आया था, इंडिया की बहुत पुअर रैंक रही। दुनिया भर में कितनी 120 कंट्रीज में से हमारी रैंक कितनी थी हंगर इंडेक्स में, बताइए कमेंट बॉक्स में। इसके अलावा आपको देखने मिलेगा बहुत सारे सोशल इंडिकेटर्स होते हैं, multi dimensional poverty index, human development index, उसमें भी हमारी रैंक कोई खास नहीं है, काफ़ी पीछे है।
तो उसका रीजन हमें समझना है क्या है, और बेसिकली इंडिया को इम्प्रूव करना है ऐसी स्थिति से, so that we can rapidly grow. तेजी से तरक्की तो करें करें, आर्थिक तौर पर तरक्की तो करें ही, मानव विकास भी बढ़े हमारे देश में, ह्यूमन डेवलपमेंट भी बढ़े हमारे देश में। So India's current situation shows a stark diversion, diverse, diversity हो गया यहाँ पे, डाइवर्स हो गया, diversity. We are amongst the largest economies of the world, but we are, uh, we fare poorly. हमारी स्थिति काफी खराब है। We fare poorly in the human development indicators. ठीक है जी, आगे बताते हैं। अब हमें ये बताना है कि हमारी स्थिति और बेहतर कैसे हो सकती है। अगर आप कंपेयर करेंगे, if we compare India with countries having similar GDP size, their socio-economic, they, their socio-economic standards are really high. अगर आप जापान, चाइना इन सबसे जीडीपी के मुकाबले कंपेयर कर रहे हो तो वहां पर सोशो इकोनॉमिक स्टैंडर्ड्स बहुत अच्छे हैं हमारे देश के मुकाबले, very high in comparison to India. If we compare India with BRICS countries, Brazil, Russia, China, South Africa देशों से ही हम कंपेयर अगर कर लेंगे, अगर हम ब्रिक्स कंट्रीज से ही कंपेयर करते हैं, it will showcase our ineffective performance, ineffective performance in health care and education. स्वास्थ्य और शिक्षा के क्षेत्र में ब्रिक्स कंट्रीज के मुकाबले ही हम ज़्यादा पैसा नहीं डाल पा रहे, उतना पैसा भी नहीं डाल पा रहे, उतना ज़्यादा हेल्थ और एजुकेशन को फोकस ही नहीं कर रहे हैं जितना ब्रिक्स कंट्रीज कर लेती हैं, Brazil, Russia, China, South Africa जैसी कंट्रीज कर लेती हैं। मतलब कहीं ना कहीं हम पीछे रह जा रहे हैं, अच्छी हेल्थ केयर का एक्सेस नहीं दे पा रहे, अच्छी एजुकेशन का एक्सेस नहीं दे पा रहे, जिस वजह से लोग कहीं ना कहीं पिछड़ जा रहे हैं। People are able not able to grow further. ये आपने एक बात समझी। अब कौन से कौन से इश्यूज हैं, मेन बॉडी शुरू हो जाएगा। इश्यूज क्वेश्चन में पूछा था ना, क्वेश्चन को ही फोकस करते हुए हम देख रहे हैं व्हाट आर द इश्यूज, क्या क्या इश्यूज हैं जो हमें सामना करना पड़ रहा है। That make balanced and inclusive development elusive. Elusive मतलब छूटा जा रहा है हमारे हाथ से, एल्यूसिव मतलब छूटा जा रहा है, हाथ से निकलता जा रहा है, हमारी पकड़ में नहीं आ रहा, हमारे पल्ले से बाहर है। ये हमें अब बताना है। Issues that make, issues that make that make balanced and inclusive development, balanced and inclusive development elusive. Elusive मतलब छूटा जा रहा है हाथ से। देखते हैं what are the issues. First point, पहली चीज तो इंडिया ह्यूमन डेवलपमेंट इंडिकेटर्स मैंने बताया हेल्थ, एजुकेशन उतना आगे नहीं है। और दूसरी बड़ी प्रॉब्लम ये भी है कि हमारे देश में जॉबलेस ग्रोथ हमें देखने मिली है। जॉबलेस ग्रोथ मतलब हमारे देश में देश की इकोनॉमिक ग्रोथ हो रही है, बड़े-बड़े बिजनेसमैन, इंडस्ट्रियलिस्ट तरक्की कर रहे हैं, देश को और आगे ले जा रहे हैं। सेकंड रिचेस्ट मैन दुनिया का इंडिया कैसे है, मैंने आपको बात बताई। अंबानी जी, अदानी जी देश के जीडीपी में बहुत कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, बट जो मास है हमारे देश का, जो जनता है, वो जॉबलेसनेस का सामना कर रही है। पढ़ा लिखा यूथ, युवा आज भी जॉबलेसनेस का सामना कर रहा है, आज भी जॉबलेसनेस का सामना कर रहा है। सो इंडियाज ग्रोथ जो है, ग्रोथ स्टोरी जो है, ये एक सर्विस सेक्टर ड्रिवन मॉडल के आधार पर चलती है। हमारा देश सर्विस सेक्टर इंडस्ट्री में बहुत अच्छा परफॉर्म करता है। सर्विस सेक्टर इतनी बड़ी आबादी को एम्प्लॉयमेंट नहीं प्रोवाइड कर पा रहा। आज भी देश की 50% से ज्यादा आबादी एग्रीकल्चर पर डिपेंडेंट है। So service sector is not a labour incentive sector, labour intensive sector नहीं है सर्विस सेक्टर, जिसकी वजह से लेबर को उतनी ज्यादा मात्रा में नौकरियाँ नहीं मिलती। सर्विस सेक्टर के अंदर जॉब्स उतनी ऑफर नहीं क्रिएट होती हैं, इसलिए ग्रोथ तो हो रही है, जब सर्विस सेक्टर कंट्रीब्यूट कर रहा है देश की तरक्की में, योगदान दे रहा है, देश की तरक्की तो हो रही है, जीडीपी ग्रोथ बढ़ रही है, पर क्या है ना, साथ साथ लोगों को जॉब्स नहीं मिल पा रही। तो ग्रोथ हो रही है, बट ये ग्रोथ जॉबलेस ग्रोथ है। Employment growth has declined even after Covid situation. Covid की स्थिति के बाद हमारे देश में आर्थिक विकास तो हो रहा है, पर जो समावेशी विकास है, इंक्लूसिव डेवलपमेंट है, वो कम हो गया। कोविड के टाइम पे मिडिल क्लास से लोग, मिडिल क्लास पॉपुलेशन से बहुत ज़्यादा लोअर क्लास, पुअर क्लास की तरफ, गरीब की होने की तरफ या गरीबी की तरफ बहुत ज़्यादा ढकेले गए हैं। इसलिए हमारे देश में जॉबलेस ग्रोथ हो रही है, जॉबलेस ग्रोथ बढ़ चल रही है, एम्प्लॉयमेंट ग्रोथ उतनी नहीं बढ़ पाई है, डिक्लाइन हुई है जितनी आपके देश में लेवल ऑफ इकोनॉमिक ग्रोथ बढ़ी है। ये बात आपको याद रखना है। तो ये आप पहला पॉइंट लिखेंगे जॉबलेस ग्रोथ का। इस पॉइंट को मैं लिख के नहीं बता रहा हूँ, इस पॉइंट के अंदर क्या लिखना है मैं वो एक्सप्लेन कर रहा हूँ आपको। मॉडल आंसर प्रोवाइड करूँ ताकि जब आप आंसर लिखेंगे तो आप कम से कम आपके पास पॉइंट्स होंगे कि कैसे आपको इन पॉइंट्स को लिखना है। आगे चले, आगे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट जॉबलेस ग्रोथ। दूसरा है आपका जेंडर इनइक्वालिटी। हमारे देश में जेंडर के लेवल पर असमानता, जेंडर इनइक्वालिटी होनी जरूरी है, जेंडर इनइक्वालिटी खत्म होनी जरूरी है, पार्डन मी, इन इनइक्वालिटी खत्म हो, इक्वालिटी आए, ये बताने की कोशिश कर रहा हूं। देखिए, हमारा देश, हमारे देश में समाज पैट्रियार्कल सेटअप के तहत चलता है, पितृसत्तात्मक। देश में आज कई भी कई ऐसी चीजें होती हैं जिसमें फैमिली के अंदर जो मेल मेंबर्स होते हैं उन्हीं की बात मानी जाती है, फीमेल मेंबर्स की बात उतनी नहीं मानी जाती, जिस वजह से हम जेंडर रिलेटेड इंडेक्सेस में हाई नहीं स्कोर करते। जैसे global gender gap report, male और फीमेल की इनकम के बीच में गैप बना हुआ है। अभी बीसीसीआई जो क्रिकेट बोर्ड है इंडिया का, उसने फीमेल और मेल क्रिकेटर्स को सेम मैच फीस देने का वादा किया। ये एक अच्छा कदम था जेंडर इक्वालिटी को बढ़ावा देने के लिए, बट हर सेक्टर में जेंडर इक्वालिटी होनी चाहिए कि जितना मेल कमा रहे हैं उतना ही तनख्वाह फीमेल्स भी कमाएं। और अभी आपको जेंडर इनइक्वालिटी देखने मिल रही है, जिस वजह से तरक्की तो हो रही है बट इंक्लूसिव डेवलपमेंट नहीं है, ये बात याद रखिएगा। तो ऐसे किसी भी पैट्रियार्कल सेटअप रिलेटेड कंट्री के अंदर, जैसे इंडिया है, you can not expect India to score high on gender equality because of patriarchy. Malnutrition का सामना करना पड़ता है फीमेल्स को, अनीमिया का सामना पड़ना, करना पड़ता है, खून की कमी, एजुकेशन अच्छी नहीं मिल पाती, सेल्फ डिपेंडेंट आत्मनिर्भर नहीं बन पाते। अच्छी शिक्षा होगी, पढ़ी लिखी होंगी, कहीं भी जॉब कर सकती हैं, अपने और अपने परिवार का पेट पाल सकती हैं। बट जब अच्छी एजुकेशन ही नहीं देंगे, स्किल डेवलपमेंट ही नहीं देंगे, अच्छी हेल्थ केयर फैसिलिटी नहीं देंगे। आमतौर पे परिवारों में होता है ना कि बेटियां या फीमेल्स या जो महिलाएं हैं वो लास्ट में खाती हैं, पहले सारे मेल मेंबर्स खा लें, और कई बार तो अपने खाने से निकाल कर कि बेटा तू और थोड़ा खा ले। हमारे देश की माएँ तो इतनी महान है कि अपना पेट काट के अपने बच्चों का पेट भरने की कोशिश करती हैं। तो बस मैं यही बात बता रहा हूँ, ऐसे केस में इकोनॉमिक ग्रोथ कैसे होगा, सोशल ग्रोथ अगर हो ही नहीं रही है तो। फीमेल को एजुकेट नहीं करोगे, स्किल डेवलपमेंट नहीं प्रोवाइड करोगे, कैसे वो इकोनॉमिक इकोनॉमिकली कंट्रीब्यूट करेंगे? तो इस वजह से बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं जिसकी वजह से gender inequality becomes a major road block, major hurdle, बहुत बड़ी बाधा बनता है देश को आगे सामाजिक और आर्थिक तौर पर तरक्की के रास्ते पर ले जाने के लिए, और इस वजह से समानता देश में इक्वालिटी इफेक्ट होती है। अच्छा, थर्ड पॉइंट अब हम देखने जा रहे हैं आज, कास्टिज्म, रीजनलिज्म, क्षेत्रवाद, जातिवाद और रिलीजियस रिलीजियस फंडामेंटलिज्म।
इस वजह से भी प्रॉब्लम आती है कि देश में आज भी हम धर्म के नाम पे लड़ रहे हैं, जाति के नाम पे लड़ रहे हैं, और उस वजह से कुछ समुदाय को, कुछ माइनॉरिटीज़ को, कुछ दलित कम्युनिटी को हम उतना इकोनॉमिकली समृद्ध नहीं देख पा रहे, क्योंकि उनके इकोनॉमिक ग्रोथ पर उतना फोकस नहीं हो पाया पिछले कुछ सालों में। Schedule caste, schedule tribe community, weaker section जैसे कि ट्रांसजेंडर हो गए, आपके दिव्यांगजन हो गए, उनके लिए अलग से कुछ काम नहीं हो पाया, right. So they are still out of the purview of economic growth. तो इंक्लूसिव डेवलपमेंट अगर लानी है भाई तो इनके खिलाफ डिस्क्रिमिनेशन रोको और इनके फेवर में स्कीम्स बनाओ, जैसे रिजर्वेशन स्कीम्स है, रिजर्वेशन पॉलिसी है, दिव्यांगजन को सरकार सपोर्ट करती है बहुत सारे तरीके से। इससे क्या होगा कि इकोनॉमिक ग्रोथ, इकोनॉमिक डेवलपमेंट बेहतर तरीके से हो पाएगा और लोगों के बीच में, अलग-अलग समुदायों के बीच में जो एक गैप है वो भर पाएगा, दूर हो पाएगा। नेशनल आइडेंटिटी को बढ़ावा दो। तो ये एक रोड ब्लॉक बनता है, इस रोड ब्लॉक को, इस समस्या को हटाना जरूरी है। जातिवाद, धर्म के हिसाब से जो, अ, एक डिवीजन, एक गैप बन जाता है। अच्छा, differential regional growth, differential regional growth, differential regional growth का मतलब है कि हमारे देश में कुछ राज्य हैं, महाराष्ट्र, कर्नाटक, इंडस्ट्रियली बहुत ज़्यादा आउटपुट प्रोड्यूस करते हैं, बहुत ज़्यादा डेवलप्ड हैं, और कुछ स्टेट हैं जैसे कि बिहार, झारखंड, जो इंडस्ट्री में उतना ग्रो नहीं कर पा रहे हैं, उतनी तरक्की नहीं कर पा रहे हैं और आज भी कहीं ना कहीं पीछे छूट जा रहे हैं। तो इंडस्ट्रियल लेवल पर हमें ग्रोथ और डेवलपमेंट अगर क्रिएट करना है तो उसके लिए हमें कुछ चीज़ों पर ध्यान देना होगा कि बैलेंस्ड रीजनल डेवलपमेंट हो। अच्छा, एक आप देखो ना, हर सेक्टर में, एग्रीकल्चर में भी हम पीछे ना छूटें, इंडस्ट्रियल लेवल में भी पीछे ना छूटें, सर्विस सेक्टर में भी पीछे ना छूटें। हमें ऐसी पॉलिसीज़ बनानी होंगी जिनको अगर हमने इग्नोर किया तो एग्रीकल्चर सेक्टर ग्रो नहीं कर पाएगा, सीधी सी बात है। अनइवन ग्रोथ आपको देखने मिलेगी अक्रॉस वेरियस सेक्टर्स, जो अभी भी देखने मिलती है, अलग-अलग रीजन के हिसाब से अनइवन ग्रोथ देखने मिलती है। नॉर्थ इंडिया, साउथ इंडिया का एक गैप बना रहता है, नॉर्थ ईस्ट इंडिया और नॉर्थ इंडिया का एक गैप बना रहता है। इस गैप को, इस दूरी को हमें पूरा करना है, भरना है, ताकि ऐसी कोई भी समस्या जो आज हम रीजनल लेवल पे इंडिया में फेस कर रहे हैं, कुछ स्टेट्स के अंदर ज़्यादा अच्छा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हासिल कर पा रहे हैं, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स बेटर है। केरला के अंदर देखिए ना, जेंडर इक्वालिटी है, जितने मेल मेंबर्स हैं हज़ार मेल के ऊपर हज़ार से ज़्यादा फीमेल्स हैं। वही अगर आप हरियाणा से, बिहार, यूपी से कंपेयर करोगे तो उतना नहीं देखने मिलेगा ना आपको। तो इसलिए पूरे देश भर में बैलेंस तरीके से होना चाहिए इकोनॉमिक ग्रोथ, किसी एक स्टेट को ज़्यादा बेनिफिट ना मिले। All state should be doing something, और इसके लिए सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट को कोऑर्डिनेट और कोऑपरेट करना होगा। ये बात है सीधी सी, वरना क्या है ना, अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ बना रहेगा।
Unequal distribution of wealth. अब ऐसे ही आप एक सिटी में भी देख सकते हो, मुंबई एक इतना बड़ा शहर है जिसमें बड़े-बड़े कर-, ख-, खरबपति, करोड़पति, अरबपति लोग भी रहते हैं और स्लम्स भी है, चाल भी है, धारावी सबसे बड़ा स्लम है। तो अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेस ये भी एक बहुत बड़ा फैक्टर है जिसकी वजह से आज भी देश इकोनॉमिक ग्रोथ भले ही कितनी भी कर ले पर पैसा सही से बटा नहीं हुआ ना। कुछ लोगों के पास बहुत ज़्यादा हज़ारों करोड़ रुपए हैं, कुछ के पास महीने का हज़ार रुपया भी नहीं हो पाता, करोड़ तो चलो दूर की बात है। तो only, um, in the last 5 years 1% of the wealthiest Indians have increased their share of wealth of around 60%. ठीक है जी, मतलब अगर आप देखेंगे कि जो 10% टॉप सबसे अमीर लोग हैं उनके पास 4 गुना संपत्ति है बॉटम 90% वाले लोगों से, 4 गुना ज्यादा संपत्ति, 4 टाइम्स मोर वेल्थ। तो सीधी सी बात है, इनइक्वालिटी बहुत ज्यादा है हमारे समाज में। High level of inequality is prevalent in our Indian society, जिसकी वजह से non inclusive growth, inclusive growth बढ़ नहीं पा रही, नॉन इंक्लूसिव ग्रोथ हमें देखने मिल रही है। ग्रोथ हो रही है बट इंक्लूसिव नहीं है। लोग अमीर बनते जा रहे हैं बट समावेशी रूप से नहीं बन रहे। मतलब कि कुछ लोग, अगर 1000 लोग हैं, 1000 में से सिर्फ 10 लोग अमीर हो रहे हैं, 990 लोग गरीब हैं, तो 10 लोगों का अगर आप एवरेज निकालेंगे, पूरा 10 लोगों को इंक्लूड करके टोटल 1000 पीपल का, तो एवरेज तो बढ़ता हुआ दिखेगा, बट सिर्फ 10 लोग ही अमीर हो रहे हैं, नौ सौ नब्बे, नौ सौ नब्बे लोगों की तो इनकम नहीं बढ़ रही ना। ये है मुद्दे की बात, ये है हमारी मेन प्रॉब्लम। तो ऐसी जॉबलेस ग्रोथ को, जॉबलेसनेस को, स्किल्स की कमी को हमें दूर करना है, एजुकेशन को, हेल्थ केयर के ऊपर पैसा, बेहतर पैसा खर्चना है, गवर्नमेंट स्कूल्स, गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन से भी अच्छी एजुकेशन मिले, गवर्नमेंट हॉस्पिटल से अच्छी हेल्थ फैसिलिटी मिले, ऐसे इंफ्रास्ट्रक्चर्स को सेटअप करना है, तभी जाकर जो एक गरीब और अमीर का फर्क है ये कम से कम हो पाएगा हमारे देश में, इनइक्वालिटी मिनिमाइज हो पाएगी हमारे देश में। ये है मुद्दे की बात। छोटे बच्चे कुपोषित होते हैं, माल न्यूट्रिशन का लेवल होता है, तो इन सबको दूर करना है हमें, right. Poor health care facility, poor education, malnutrition level, कुपोषण की स्थिति, इस सब का ये मेजर फैक्टर है, इन सब का एक मेजर रीज़न है और ये मेजर रीज़न बनते हैं कि इंडिया की इकोनॉमिक ग्रोथ जितनी हम एक्सपेक्ट करते हैं उतनी नहीं हो पाती और उतनी बैलेंस तरीके से लोगों में नहीं बट पाती है। प्रॉब्लम्स तो हमने बहुत बता दी, अब सोल्यूशन देखते हैं। सोल्यूशंस क्या हो सकते हैं?
What can be the probable solution? वही है, हेल्थ केयर और एजुकेशन को फोकस करके एक्सपेंडिचर करो, राइट। अच्छा, गरीब आदमी सबसे ज़्यादा कहाँ जाता है? सरकारी अस्पताल या सरकारी स्कूल, राइट। अपने बच्चों को एजुकेशन दिलाने के लिए government school, government colleges, hospital जाते हैं गवर्नमेंट वाले, ताकि अच्छे से इलाज करवा सकें अपना। अब वहाँ पर अच्छी फैसिलिटी होगी, लोएस्ट पॉसिबल कॉस्ट में, बिल्कुल बिना किसी पैसे के बल्कि आपका अगर अच्छा इलाज हो जाएगा, अच्छी शिक्षा मिल जाएगी, अच्छा हॉस्पिटल फैसिलिटी, मेडिकल फैसिलिटी मिलेगी, तो लोगों को अपनी जेब से पैसा नहीं खर्चना पड़ेगा और उनको गरीबी के रास्ते पर नहीं जाना पड़ेगा। लोग गरीब इसलिए भी होते हैं कि out of the pocket expenditure बहुत करना पड़ता है, अपनी जेब से बहुत ज़्यादा खर्चा करना पड़ता है। Out of the pocket expenditure is very very high, बहुत ज़्यादा होता है। Out of the pocket expenditure मतलब कि आपको दवाइयाँ खरीदने में जो पैसा खर्चना पड़ता है, रेगुलर डॉक्टर से चेकअप कराने में जो पैसा खर्चना पड़ता है, अगर अच्छा हेल्थ केयर, अच्छी एजुकेशन फैसिलिटी होगी तो आपको नहीं खर्चना पड़ेगा, सीधी सी बात है। So you need to have access to quality health care, quality education. You should take benefit of various schemes. लोग हमारे देश में अलग-अलग योजनाओं का लाभ ले सकें, स्किल डेवलपमेंट क्रिएट कर सकें ताकि नौकरी बनी रहे। भारतीयों के पास अगर स्किल्स होंगे तो दूसरे देशों में लोगों को नौकरियां ना देकर विदेशी भारतीय में, भारत में आके भारतीयों को नौकरी देने की प्रेफरेंस देंगे। बेसिकली चाइना को आज फैक्ट्री ऑफ द वर्ल्ड कहते हैं, क्योंकि चाइना के लोगों के में स्किल्स हमने चाइनीज़ गवर्नमेंट ने इंक्लूड करे हैं, लोगों को स्किल ट्रेनिंग दी है और फैक्ट्रीज, पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर फैक्ट्रीज का क्रिएट करा है, इंडस्ट्रीज के लिए क्रिएट किया है। वही सेम चीज़ अगर इंडिया में करेंगे तो लोग इंडिया के मैन्युफैक्चर करवाएंगे, इंडिया में इन्वेस्ट करेंगे, इंडिया में जॉब्स बढ़ेंगी, इंडिया में इकोनॉमिक सिचुएशन बेटर होगी, पैसा आएगा परिवारों के पास तो अपनी एजुकेशन पे पैसा लगाएंगे, अपने बच्चों की हेल्थ केयर पे पैसा लगाएंगे। तो इस तरीके से देश में जो एक गैप बना हुआ है ना, एक इंक्लूसिव ग्रोथ गैप है, वो गैप भरने लगेगा और इंक्लूसिव ग्रोथ आने लगेगी। ग्रोथ तो होगी, सबकी होगी, फिर सिर्फ कुछ लोगों की नहीं होगी। तो हमें एक्सेस प्रोवाइड करना है, quality, affordable, available infrastructure provide करना है, digital India, skill India mission को इम्प्लीमेंट करना है, हेल्थ और एजुकेशन पे पैसा स्पेंड करना है, स्किल डेवलपमेंट पे पैसा स्पेंड करना है, ताकि लोगों का हमारे देश में स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग सुधर सके। और यही बात आपको बतानी है कि स्किल डेवलपमेंट हो गया, इंफ्रास्ट्रक्चर हो गया, make in India, startup culture को बढ़ावा देना है, ताकि युवा जो है हमारे देश का वो नौकरी खोजने में ही परेशान ना रहे, बल्कि दूसरों को नौकरी दे। अब आप खुद एक बिजनेसमैन बनेंगे, you will not just be a job seeker, खुद ही नौकरी ढूंढते नहीं रहोगे हमेशा, बल्कि दूसरों को नौकरी प्रोवाइड भी करोगे। You will be job creator.
ये है मुद्दे की बात। जॉब सीकर के साथ साथ जॉब क्रिएटर बनोगे आप। जॉब सीकर रहकर छोड़कर जॉब सीकर मतलब जो नौकरी ढूंढ रहे हैं, you will not be a job seeker anymore, rather you will be a job creator. जैसे देश का अनएम्प्लॉयमेंट लेवल कम से कम होगा। ये है आपका लॉन्ग टर्म सोल्यूशन। ये बात याद रखनी है। इसलिए हमें इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर करना है, स्टार्टअप्स को बढ़ावा देना है, छोटे बच्चों की हेल्थ केयर एजुकेशन पर फोकस करना है, जो आने वाले टाइम के लिए डेमोग्राफिक डिविडेंड है। गवर्नमेंट की पॉलिसीज, एडमिनिस्ट्रेशन की पॉलिसीज इस प्रकार हो जो कि इंक्लूसिव डेवलपमेंट और खासकर फाइनेंशियल इंक्लूजन को बढ़ावा दें, कि लोगों को अवेयरनेस हो। पहली बात तो अवेयरनेस नहीं है तो बिल्ड की जाए, इंफ्रास्ट्रक्चर सपोर्ट प्रोवाइड किया जाए, तभी जाके इंक्लूसिव ग्रोथ हमारे देश में हो सकेगी। ये बात आपको समझनी है। लोगों को आश्रित मत बनाओ सरकार पर, इंडिपेंडेंट बनाओ सरकार से, और वो अपने फैसले फिर खुद ले सकें। ये सीधी सी बात है। इसके लिए skill India mission, digital India mission, startup India mission, health care में आयुष्मान भारत जन आरोग्य योजना जो है, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, ये सारे मिशन बहुत अच्छे प्रोग्राम्स चल रहे हैं, जिनको और फर्दर एक्सपैंड करके हमें कोशिश करनी है कि ग्राउंड लेवल पर, ज़मीनी स्तर तक हर इंसान तक पहुंच सके। उसके लिए इंफॉर्मेशन एजुकेशन कैंपेन हमें हमारे देश में फैलाना होगा, ताकि आज जो गरीबी के शिकंजे में लोग फंसे हुए हैं ना, उसे पिंजरा तोड़कर बाहर निकाला जाए और इंक्लूसिव डेवलपमेंट के रास्ते पर ले जाया जाए। रुकी रुक गया है, which is elusive, it will no longer be elusive if we focus on these aspects. हम अगर इन क्षेत्र में कोशिश करेंगे, काम करेंगे, तो इसको हम पॉसिबल, एक अपने ड्रीम को पॉसिबल करते हुए देखेंगे। ये है मुद्दे की बात। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगले क्वेश्चन पे आने से पहले, आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस तो एक पार्ट है, आपको पूरा इंफ्रास्ट्रक्चरल सपोर्ट चाहिए होता है। इंफ्रास्ट्रक्चरल सपोर्ट मतलब पूरी एक इकोसिस्टम चाहिए होता है यूपीएससी प्रिपरेशन का। आपको हमारे इस बैच में पूरा एक इकोसिस्टम मिलेगा यूपीएससी प्रिपरेशन का। 14 नवंबर से ये बैच स्टार्ट हो रहा है। बैच वन है 2024 की यूपीएससी प्रिपरेशन के लिए, लगभग 15 महीने का बैच वन है। पिछले साल मतलब 2023 के लिए जो हमने इस साल कई सारे बैचेस निकाले, उसमें हज़ारों की संख्या में बच्चे हमारे साथ जुड़े जो कि प्रिपरेशन कर रहे हैं, and they are highly impressed by our classes, by the lectures which they have attended. जो क्लासेस देखी हैं, ये क्लासेस बाइलिंगुअल होती हैं, हज़ार घंटे से ज़्यादा, thousand hours plus live classes आपको देखने मिलती हैं। एंड डोंट वरी, अगर लाइव नहीं देख पाए तो रिकॉर्डिंग भी मिलती है। उसके अलावा हैंड रिटन नोट्स मिलते हैं आपको, जिससे आप क्लास में ना सिर्फ क्लास को देखो, नोट्स बनाने की जहमत ना करो, वो हम बना के दे रहे हैं तुम्हें।
उसके अलावा तो मैं मटेरियल भी मिलता है रिवीजन के लिए, NCERTs कवर करवाई जाती हैं बेसिक से, Foundation Batch है मतलब बिल्कुल Foundation से, बेसिक से तैयारी की जाती है। उन बच्चों के लिए खासकर इंपॉर्टेंट है जिन्होंने UPSC के बारे में अभी तक कुछ समझा नहीं है, देखा नहीं है, बेसिकली उन्हें कुछ आइडिया नहीं है कि UPSC प्रिपरेशन होती कैसे है। They will be benefited by being part of this batch. इस Batch में जुड़कर सबसे ज़्यादा लाभ ऐसे लोगों को मिल पाएगा क्योंकि बिल्कुल शुरुआत से, स्क्रैच से, बेसिक से तैयारी करा रहे हैं। वन ऑन वन मेंटरशिप मिलेगी इस, इन बैचेस के अंदर, इन क्लासेस के अंदर आपको। Hand made notes, lecture notes मैंने बता दिया, एमसीक्यू कराए जाएंगे, prelims test series, full length test paper होंगे Prelims के लिए, प्रैक्टिस के लिए। Daily mains answer writing program, daily आपके क्वेश्चंस का आपको आंसर लिखने का मौका मिलेगा, इवैल्यूएट करके दिए जाएंगे आपको। तो पूरा इकोसिस्टम है। Prelims की Test Series करवा रहे हैं, पहले पढ़ा रहे हैं, फिर टेस्ट करवा रहे हैं, फिर आंसर राइटिंग भी साथ साथ करवा रहे हैं, साथ साथ होती है आंसर राइटिंग, जिससे आप सीख सको। डे वन से नहीं होती है, जो जो पढ़ रहे हो उस चीज़ की आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करते जाओ। डेली Current Affairs प्रोग्राम, सारे मेजर न्यूज़पेपर और मैगजीन्स के Current Affairs को आपको प्रोवाइड किया जाएगा, उनके नोट्स प्रोवाइड किए जाएंगे। सी सैट की क्लासेस दी जाएंगी, सब कवर कराया जाएगा, कुछ छूटेगा नहीं। रिटायर्ड IAS ऑफिसर्स और वर्किंग IAS ऑफिसर्स ज्ञानवाणी सेशन में अपनी एक्सपर्ट गाइडेंस आपको प्रोवाइड करेंगे। पूरा Mains का रिवीजन कराया जाएगा और मंथन सीरीज, जिससे आपको कम्युनिकेशन स्किल्स, इंटरव्यू में बात करने का तरीका होना चाहिए ना, ऐसे ही कुछ तो नहीं बोल सकते, कुछ आपको basic set of rules and regulations, how to keep yourself calm and composed, how to communicate effectively and clearly, ये सब बताया जाएगा, कैसे आप दूसरों से बातचीत कर सकते हैं बेहतर तरीके से। ये सब आपको वैसे अगर आप देखेंगे तो आप हमारे study I Q dot com website पर जाएंगे तो सबसे पहले फ्रंट में ही आपको study I Q dot com में कोर्स देखने मिलेगा। Study I Q dot com पर Batch 1 Foundation Batch 2024 का Prelims और Mains का पूरी कवरेज Prelims और Mains की होगी। इसमें मैं भी आपको पढ़ाऊंगा। क्लासेस आपकी कब से शुरू हो रही हैं? क्लासेस स्टार्ट हो रही हैं Nov 14 से। आज Nov 2 आ गया है, जितना जल्दी हो सके इसमें ज्वाइन कर लो बिकॉज क्लासेस आपकी 14 से शुरू हो जाएंगी। पॉलिटी के अलग अलग पिलर्स, पॉलिटी पढ़ाया जाएगा, ज्योग्राफी फिर पढ़ाया जाएगा, इकोनॉमी, मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री, फिर सोसाइटी, फिर ऐसे राइटिंग कैसे करनी है, फिर ज्योग्राफी का पिलर नंबर 2, फिर एथिक्स, एथिक्स मैं आपको पढ़ाऊंगा, गवर्नेंस मैं आपको पढ़ाऊंगा, इंटरनेशनल रिलेशंस पढ़ाया जाएगा। फिर देखिए ना पूरा साल भर का एक से डेढ़ साल का प्रोग्राम सेट है आपका, कुछ नहीं करना है, यहाँ से पढ़ना है, नो, न्यूज, नोट्स पढ़ने हैं, न्यूज़पेपर पढ़ना है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करने हैं, सिलेबस पढ़ना है, दैट्स इट। बाकी जो टीचर बताते रहेंगे वो चीज़ें पढ़नी है आपको, दैट्स इट। पूरी एक यूनिफाइड तरीके से, एक शेड्यूल के तरीके से प्रिपरेशन हो जाएगी आपकी।
तो इंटरनल सिक्योरिटी भी मैं कवर कराऊंगा, फिर science and tech, ancient history. मतलब 2024 Prelims से कुछ महीने पहले आप पूरी तरह प्रिपेयर हो चुके होंगे Prelims और Mains के लिए, और सिर्फ पेपर लिखना बाकी होगा आपके लिए अगर आप पूरा ये पैटर्न फॉलो करोगे। प्रॉपर Test Series, रिवीजन सब कराया जाएगा भाई, सब कुछ छोड़ा नहीं जाएगा। So I will be also a part of this batch, I will also be teaching, आप सबको ज़रूर पढ़ाऊंगा। तो आपको क्या करना है, 24,499 का बैच मिल रहा है, इतना नहीं पे करना। आपको अप्लाई प्रोमो कोड पे क्लिक करना है और वसु लाइव कूपन कोड पे क्लिक करना है, V A S U L I V E. Vasu live से क्या फ़ायदा होगा कि जो कोर्स अभी 24,000 का दिख रहा था वो अब 18,999 का दिखने लगेगा। वाह, ये तो सही है, this is good, isn't it? Because you were earlier going to pay 24,000, you need not pay that much again. Just pay 18,999 and take admission. Admission fees reasonable है, ये पूरे इंफ्रास्ट्रक्चर को देखकर रीजनेबल है। NCERTs भी कवर कराई जा रही हैं, live classes, recorded lecture, notes, hand written notes, और सबसे बड़ी बात है वन ऑन वन मेंटरशिप। पूरे साल भर तक आपके साथ एक गाइड आपसे जुड़े रहेंगे जो आपको व्हाट्सएप और कॉल्स के माध्यम से गाइड प्रोवाइड, गाइडेंस प्रोवाइड करेंगे ये कैसे प्रिपरेशन करनी है, और आप उनसे अपने डाउट पूछ सकते हैं। होता है ना कई बार कुछ पढ़ा कहीं पे आपने, मान लो सब्सिडी के बारे में कुछ पढ़ा, समझ नहीं आया, किससे पूछोगे? डाउट साल भर पूछने के लिए आपके साथ आपके मेंटर्स रहेंगे जिनसे आप पूछ सकते हो और इमीडिएटली रेजोल्यूशन ले सकते हो। So this you will not get anywhere. बाकी इंस्टीट्यूट जो ये फैसिलिटी ऑफर करते हैं वो एक एक लाख रुपए चार्ज करते हैं। We are not charging that much because StudyIQ thinks and believes that affordable education is important. तो आप ज़रूर इसका फ़ायदा लीजिए। बाकी आप मुझसे कनेक्ट भी हो सकते हैं अगर कोई भी सवाल रह जाता है, मेरे टेलीग्राम चैनल वसु कटारा study iq पर या मेरी मेल आईडी vasu dot katara at the rate study I Q dot com पर। तो do apply Vasu live coupon code for maximum benefit, ताकि आप 18,999 का एक कोर्स अवेल कर सकें एडमिशन के दौरान। प्री और Mains का पहला Foundation Batch है 2024 का। अब हम चलते हैं सेकंड क्वेश्चन पर। There is a growing divergence in the relationship between poverty and hunger in India. The shrinking of social expenditure by the government is forcing the poor to spend more on non-food essential items, squeezing their food budget. Elucidate. देखो क्या हो रहा है, सरकार पहले हर चीज़ प्रोवाइड करती थी, राशन की दुकानों से आपको मिट्टी का तेल सारा राशन मिलता था। उसके अलावा हर हर एरिया से जुड़ी हुई गवर्नमेंट की कोई ना कोई सोशल सेक्टर वेलफेयर स्कीम चलती थी। अब गवर्नमेंट जो है वो सिर्फ सब्सिडी देती है, या आपके बैंक अकाउंट में पैसा डाल देंगे, या सरकार जितनी भी स्कीम्स पहले चला रही थी उनसे धीरे धीरे हाथ वापस खींच रही है, जिस वजह से नॉन फूड मतलब खाने पीने से जुड़ी ना हो चीज़ें और हमारे लिए एसेंशियल हो, जैसे मेडिसिन, दवाइयाँ। एक एग्जांपल दे रहा हूँ आपको, मेडिसिन। तो मेडिसिन और ऐसे रिलेटेड चीज़ों के ऊपर लोग पैसा तो खर्चेंगे। अब उनके ऊपर जब भाई कमाता कोई 100 रुपये है पहले अगर वो साठ रुपये फूड प्रोडक्ट्स पे खरीदता था, खर्चता था फूड प्रोडक्ट्स खरीदने के लिए, और चालीस नॉन फूड आइटम्स के लिए, अब नॉन फूड आइटम्स का बजट बढ़ता जा रहा है, इस पे ज़्यादा पैसा खर्चना पड़ रहा है, तो धीरे धीरे जो फूड आइटम्स है वो बजट घटता जाएगा, जिसकी वजह से आपको देखने मिलेगा एक डाइवर्जेंस, एक गैप क्रिएट हो रहा है, गैप बिल्ड हो रहा है। और उस गैप के बिल्ड होने की वजह से आपको देखने मिलेगा कि इंडिया के अंदर सोशल वेलफेयर स्कीम्स उतनी इफेक्टिव नहीं हो पा रही हैं और गरीबी बढ़ती जा रही है, हंगर बढ़ता जा रहा है। हंगर मतलब भूख, भूख बढ़ती जा रही है, हंगर बढ़ता जा रहा है। ये बात आपको याद रखनी है, ये बात आपको याद रखनी है। Okay, yes, StudyIQ application works on Chromebook, not an issue. Website है ना, वेबसाइट पे है, ठीक है जी। चलो, और कोई डाउट है किसी का? पहले तो ये पूछ लो साथ साथ मुझसे आप। इस क्वेश्चन का मैं आपको आंसर देता हूं, इसका आंसर क्या होना चाहिए, लेट अस सी। और गैप जो बढ़ रहा है ना हंगर और पावर्टी का, कि मतलब जो लोग एक लेवल, पर्टिकुलर लेवल पर पहले हमें पावर्टी रेट इंडिया में देखने मिलता था और कोविड के बाद ज़्यादा बढ़ा है पावर्टी गैप, उसका रीज़न ये है लोग जॉबलेस हो गए, लोगों की नौकरियां चली गई, लोगों के पास जो सपोर्ट होता था वो भी छिन गया, लोगों को मजबूरन गांव जाकर काम करना पड़ रहा है, मनरेगा का लाभ लेना पड़ रहा है, Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act. शहरों में फैक्ट्रियां बंद हो गई हैं, दुकानें बंद हो गई हैं। तो एक ये रिसेंट फिनोमिना भी कोविड की वजह से देखने मिल रहा है। तो बेसिकली इंट्रोडक्शन आप लिखोगे, इंट्रोडक्शन में क्या लिखोगे? इंट्रोडक्शन में आप लिख सकते हो that government is moving away from the state facilitated welfare programs, कि जो सरकार अब तक, सरकार अब तक वेलफेयर प्रोग्राम्स आपको ऑफर करती थी। वेलफेयर प्रोग्राम्स का मतलब है कि रोटी कपड़ा मकान से संबंधित योजना, राइट, फूड की आपको मिल जाता है नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के तहत, और इसके अलावा हाउसिंग प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत, बहुत सारी अलग-अलग स्कीम है। गवर्नमेंट इसको टारगेटेड बना रही है, कुछ लोग जो गरीब में भी सबसे गरीब हैं उनको ही लाभ मिल सके। So the government is moving away, the government is moving away from state facilitated welfare schemes, from state facilitated welfare schemes, from state facilitated welfare schemes, सरकार के द्वारा जो वेलफेयर स्कीम चलाई जा रही है उनके द्वारा, by drastically cutting down on social expenditure, by drastically cutting down on social expenditure. Social expenditure. सरकार जो समाज के ऊपर पैसा खर्चती थी सोशल वेलफेयर के लिए, उसको कट करती जा रही है। The reduced expenditure, the reduced expenditure, जो एक्सपेंडिचर घट गया है, the reduced expenditure has put, the reduced expenditure has put more pressure on, more pressure on, जो ये एक जो सरकार का एक्सपेंडिचर कम होता जा रहा है उससे प्रेशर बढ़ गया है ऑन पुअरर सेक्शंस, जो गरीबों में भी सबसे गरीब हैं उनके ऊपर, उनके ऊपर बोझ पड़ रहा है ना सारा। बाकी जो अमीर हैं वो तो बेनिफिट ले ही लेंगे, कहीं ना कहीं से पैसा कमा ही रहे हैं। जो गरीबों में भी सबसे गरीब हैं उनके ऊपर सबसे ज्यादा इंपैक्ट पड़ेगा ना। So more pressure on the poor section और the poorer section who are, who are majorly dependent, जो बहुत तरीके से सरकार के ऊपर ही आश्रित है, majorly dependent, who are majorly dependent on government, on government facilities to survive, on government facilities to survive. अब आपको देखना है नॉन फूड रिलेटेड एक्सपेंडिचर कौन से कौन से हैं। मैंने आपको अभी एग्जांपल के तौर पे बताया था कौन सा था, health biggest, out of the pocket expenditure बढ़ता जा रहा है। Health has not remain to be affordable. बाकी देशों में यूएस, यूके, माफ कीजिएगा, UK, Canada government take care करती है आपकी हेल्थ फैसिलिटी को। यूके और कनाडा की नेशनल हेल्थ फैसिलिटी तो बहुत ज्यादा अच्छी है। तो health is a major, health create plays a major role, major chunk of expenditure हमारा हेल्थ केयर के ऊपर जाता है, राइट। गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स हैं, फैसिलिटीज हैं, बट क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं है, जिस वजह से लोगों की इनकम के ऊपर बहुत ज़्यादा स्ट्रेन पड़ता है, दवाइयाँ खरीदनी पड़ती हैं, out of the pocket expenditure, अपनी ज़्यादा खर्चा करना पड़ता है लोगों को, और उस वजह से this becomes a major problem. और इसके ऊपर पहले से के मुकाबले आज बहुत ज़्यादा खर्चा हो रहा है।
दूसरा एजुकेशन सेक्टर, बच्चों को पढ़ाना है, education has not remain to be affordable, जो कि एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। अफोर्डेबल एजुकेशन नहीं है और लोग अस्पायर, गलती लोगों की भी है क्योंकि वो अस्पायर ऐसा करते हैं कि हमारा बच्चा पढ़ेगा तो ऐसे कॉलेज में, ऐसे स्कूल में, या आईआईटी की प्रिपरेशन करेगा। और सबसे बड़ी बात है कि उसी वजह से because of the aspiration and fear of parents लोग कुछ भी आके चार्ज कर लेते हैं कि आप इतना पैसा दे दीजिए, आपकी तैयारी करवा दी जाएगी। Education that is why has become very expensive. Education involves spending a large fortune, बहुत ज़्यादा पैसा खर्चना पड़ता है। For the poor section it is difficult, इस वजह से लोग बच्चों को पढ़ाते नहीं हैं। हमने तभी तो राइट टू एजुकेशन के तहत छः से चौदह साल के बच्चों को free and compulsory education provide करने का वादा किया राइट टू एजुकेशन एक्ट के तहत। स्कूल में बच्चों को मिड डे मील मिलता है ताकि इकोनॉमिक इम्पैक्ट ना आए एजुकेशन की वजह से पुअर पीपल पर, पुअर फैमिलीज के ऊपर। बच्चों के लिए scholarship programmes, S C S T community के महिलाओं के लिए, बच्चियों के लिए, दिव्यांगजनों के लिए, पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ के लिए हमने अलग अलग स्कॉलरशिप प्रोग्राम शुरू करी हैं ताकि सपोर्ट प्रोवाइड किया जा सके, so that economic situation should not be a burden on the family. सीधी सी बात है जी। इसके अलावा शेल्टर, मकान, हाउसिंग, पक्की हाउसिंग फैसिलिटी नहीं है। लोग स्लम्स में कच्चे मकान में रह रहे हैं, छत उनकी पक्की नहीं होती, पानी गिरता रहता है, प्रॉपर सैनिटरी कंडीशन नहीं होती, हाइजीन का ख्याल नहीं रखा जाता है, साफ सुथरे मकान नहीं है। अर्बन एरियाज में अर्बनाइजेशन की वजह से इतनी ज़मीनें ही नहीं है लोगों के पास, अर्बन एरियाज में लैंड इतना महंगा है, तो उस वजह से लोगों को बहुत ज़्यादा रेंट देना पड़ता है, किराया चुकाना पड़ता है, अकोमोडेशन पे बहुत ज़्यादा पैसा खर्चना पड़ता है। ऐसे ही ट्रांसपोर्टेशन, ट्रांसपोर्टेशन महंगा होता जा रहा है क्योंकि फ्यूल महंगा होता जा रहा है, ईंधन महंगा होता जा रहा है, पेट्रोल डीजल सीएनजी सबके दाम बढ़ रहे हैं, ट्रांसपोर्टेशन महंगा होता जा रहा है, गवर्नमेंट की प्राइस बढ़ा रही है, टैक्सेस ज़्यादा कलेक्ट कर रही है, सीएनजी पेट्रोल डीजल सबके दाम बढ़ रहे हैं। सो नॉन फूड आइटम्स जो एसेंशियल है, कहीं खर्चा तो करना पड़ेगा इन पे, बिना खर्चा करे थोड़ा ना जिंदगी बिताई जा सकती है। हेल्थ केयर के ऊपर, एजुकेशन के ऊपर रेंट दिए बिना बिना जिंदगी थोड़ा ना बिताई जा सकती है। तो यही तो बात आपको एलुसिडेट करनी थी, मतलब साफ सुथरे तरीके से, स्पष्ट तरीके से बतानी थी। और वही सारी प्रॉब्लम्स जो एनकाउंटर करनी पड़ रही है आम आदमी को, वही सारी मैंने डिस्कस करी है इन पॉइंट्स के थ्रू। इन्हीं को आपको एक्सपैंड करना है और लिखना है। तो सर प्रॉब्लम्स हमने समझ ली कि फूड बजट लोगों का कम होता जा रहा है, सिकुड़ता जा रहा है, क्योंकि बाकी चीजों पे पैसा खर्चना पड़ रहा है। उसका क्या इंपैक्ट हो रहा है? Impact of reducing food budget, impact of shrinking food budget. Shrink मतलब सिकुड़ जाना, Impact of shrinking food budget, सबसे पहला पॉइंट माल न्यूट्रिशन, कुपोषण। लोग बहुत ज़्यादा कुपोषण का सामना कर रहे हैं। हेल्थ पर, एजुकेशन पर, बाकी चीज़ों पर पैसा खर्चा जा रहा है, तो जो बेसिक फूड आइटम्स जो खरीदते थे लोग पहले, उन पर भी नहीं खरीद पा रहे। छोटे बच्चों की इस वजह से चाइल्ड वेस्टिंग और चाइल्ड स्टंटिंग जैसे प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ रहा है छोटे बच्चों को। मतलब एज बढ़ रही है तो हाइट नहीं बढ़ रही, वजन नहीं बढ़ रहा, बहुत मालनरिश से महसूस होते हैं, खून की कमी है, अनीमिया की प्रॉब्लम है, एसेंशियल न्यूट्रिशन नहीं मिल पा रहा जो हेल्दी रहने के लिए, बैलेंस डाइट के लिए ज़रूरी है, ग्रोथ के लिए ज़रूरी है, जिस वजह से प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं, स्टंटिंग और वेस्टिंग जैसी। ये बात आपको याद रखनी है। सबसे ज़्यादा बर्डन आ रहा है फीमेल्स के ऊपर। मेल मेंबर्स को तो हेल्प मिल जा रही है, फीमेल्स के ऊपर सबसे ज़्यादा बर्डन आ रहा है, या प्रेग्नेंट वुमेन पर। मैटरनल हेल्थ सफ़र कर रही है, इस वजह से मैटरनल हेल्थ सफ़र कर रही है, डिटोरिएट कर रही है महिलाओं। Female are the last consumers. एक फैमिली के अंदर अंत में फीमेल खाती है, जो कि गलत है। लास्ट कंज्यूमर माना जाता है इस तरीके से, जो कि गलत है, पैट्रियार्कल माइंडसेट का पार्ट है ये। और कई बार तो खाना भी नहीं मिलता कि बाकी मेंबर्स खा लें पहले, because of food, because of food shortage. इसकी वजह से जो बहुत कम एज के लोग होते हैं, यंग मदर्स होती हैं, उनको बहुत सारी प्रॉब्लम्स, अनीमिया, खून की कमी, चाइल्ड मोर्टेलिटी, बच्चा जो उनके प्रेग्नेंट है, उनके गर्भ में है, उसको प्रॉपर पोषण नहीं मिल पाता, ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। इस वजह से लोग स्किल डेवलपमेंट नहीं पा पा रहे हैं। एक पावर्टी की विशियस साइकिल बनी हुई है, गरीबी, लो इनकम और गरीबी की एक साइकिल बनी हुई है कि लोग गरीब हैं तो अच्छी एजुकेशन नहीं ले पाते, अच्छी एजुकेशन नहीं ले पाते तो जॉब नहीं मिलती, जॉब नहीं मिलती तो गरीब बने रहते हैं। लो इनकम और अनएम्प्लॉयमेंट की प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है पुअर स्किल डेवलपमेंट की वजह से। पावर्टी, गरीबी बढ़ती है इस वजह से। शहरीकरण तो हो रहा है, लोग अर्बन एरियाज में आके रह रहे हैं, पर पक्के मकान नहीं है, कच्चे मकान है, तो अर्बन स्प्रॉल्स हो रहे हैं, झुग्गियां बन रही हैं, अनऑथराइज्ड कंस्ट्रक्शन हो रहा है, और उसमें भी प्रॉपर फैसिलिटी नहीं है बिजली पाने की, बिजली चोरी करी जा रही है। तो ये प्रॉब्लम्स हो रही हैं। इंसान का ह्यूमन पोटेंशियल ही बाहर नहीं आ पा रहा गरीबी की वजह से। ह्यूमन पोटेंशियल ही हम लोगों का नहीं देख पा रहे हैं। आज बड़े-बड़े खिलाड़ी अगर रिसोर्सेज नहीं मिल पाते इन्हें, संसाधन का अभाव होता, संसाधन का अभाव होता तो कैसे इतना आगे बढ़ पाते? न्यूट्रिशनल इंटेक नहीं होता प्रॉपर उनका, तो ग्रोथ एंड डेवलपमेंट नहीं होती एक देश में, उतना फिर इकोनॉमिक एक्टिविटी भी नहीं हो पाती। अगर मान लो बड़े-बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट, उनके पास रिसोर्सेज नहीं होते तो कैसे आगे बढ़ पाते? खुद सोचिए, इज इट इवन पॉसिबल? आपको लग रहा है पॉसिबल है?
नहीं है ना? सो, बस मैं फाइनली यही कहना चाहूँगा और इस क्वेश्चन को कंक्लूड करूँगा कि क्वेश्चन ने बहुत अच्छे एक पॉइंट ऑफ व्यू पे फोकस किया है कि हंगर, यूपीएससी का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है भाई ये, कि हंगर और पावर्टी दोनों कोरिलेटेड हैं, दोनों बढ़ रहे हैं। इस वजह से सरकार जो बजट कट कर रही है वो नहीं होना चाहिए, रिवर्स ऑफ दैट होना चाहिए, बजट बढ़ने चाहिए। Budget on various item should increase, जो एसेंशियल है, जो एसएसआई है, social sector initiatives, social sector initiatives हैं, उन पर हमें फोकस करना है। Government should not ignore the necessity of common people, आम आदमियों की, आम लोगों की ज़रूरतों को पूरा करना है। छोटे बच्चे हैं तो उनको इम्यूनाइजेशन, टीकाकरण प्रोवाइड करना है ताकि यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन हो सके। हेल्थ केयर के लिए प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना लेकर आई है, Ayushman Bharat scheme, free health care 5 lakh रुपए तक का एक परिवार को मिल सके एक साल में, 5 लाख रुपीस तक का फ्री हेल्थ केयर। एजुकेशन के लिए राइट टू एजुकेशन है, मिड डे मील स्कीम है स्कूल के अंदर, नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के तहत राशन मिलता है 3 रुपये, 2 रुपये, 1 रुपये के किलो के हिसाब से। कोविड के दौरान हमने सब बहुत सपोर्ट किया था लोगों को राशन बांटकर। सर्व शिक्षा अभियान होता था पहले, अब अलग-अलग स्कीम्स एजुकेशन से रिलेटेड चल रही हैं। तो ये सारे प्रोग्राम्स और अलग कई सारे स्कॉलरशिप प्रोग्राम्स चल रहे हैं। प्रधानमंत्री आवास योजना, हाउसिंग फैसिलिटी प्रोवाइड करने की कोशिश की जा रही है गवर्नमेंट के द्वारा, प्रधानमंत्री आवास योजना। तो एक बैलेंस्ड अप्रोच क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है जहाँ पर, अ, लोगों को न्यूट्रिशनल सपोर्ट, हेल्थ केयर में सपोर्ट, एजुकेशन में सपोर्ट सरकार प्रोवाइड करती है। नेशनल न्यू-, न्यूट्रिशन मिशन, पोषण अभियान, पोषण माह नाम के इनो-, इनो-, इनोवेटिव इन्वेंटिव स्कीम्स चल रही हैं जो कि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा न्यूट्रिशन के इम्पोर्टेंस के बारे में अवेयर कराना चाहती है। So all of this is important and for this government is playing a lot of a very big role and it is doing a lot of things. हमें कोशिश करनी है कि सरकार बजट कट के नाम पे इन इंपॉर्टेंट एरियाज को फोकस करना ना छोड़े। हमें मनी रैशनलाइज करना है, फ्रीबीज बांटने के अलावा, पॉपुलिस्ट स्कीम्स में पैसा लगाने के अलावा ऐसी एसेंशियल सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स की तरफ पैसा लगाना होगा, ये ज़रूरी है। और ये आपका कंक्लूजन हो सक-, कंक्लूजन हो सकता है जिसमें आप कुछ नेगेटिव नहीं लिख रहे हो, गवर्नमेंट के बारे में कुछ नेगेटिव नहीं बोल रहे हो, पर एक तरीके से जो होना चाहिए उसके बारे में बात कर रहे हो। तो इस तरीके से आप अपना आंसर लिख सकते हैं। बाकी आप मुझसे कनेक्ट हो सकते हो। वसु कटारा study I Q क्लास के पीडीएफ और अलग-अलग क्लासेस के लिंक आपको यहाँ से मिल जाएंगे जो मैं लेता हूँ study iq पर। मेरा मेल आईडी है vasu dot katara at the rate study I Q dot com और बैच 1 हमारा स्टार्ट हो रहा है यूपीएससी का। Vasu live coupon code use करके 24,499 का जो एडमिशन फीस है वो आपको 18,999 का पड़ जाएगा। शाम 6 बजे 2 से 2.5 घंटे की क्लासेस हुआ करेंगी।
फोर्टीन नवंबर से ये Batch शुरू हो रहा है। Batch मैंने बताया पॉलिटी से शुरू होगा, एक, एक सब्जेक्ट एक टाइम पे कराया जाएगा, पूरा सीक्वेंस चलेगा एक से डेढ़ साल तक प्रिपरेशन का। तो ज़रूर जुड़िएगा। Thank you very much. इस सेशन का पार्ट बनने के लिए आप मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं मेरे टेलीग्राम चैनल पर। गुड लक, गुड बाय। कल फिर से मिलते हैं दोपहर एक बजे, ज़रूर आइएगा। जय हिंद।